इस वीडियो में हम मजीद कुछ और नए आनिमल्स के नाम सीखेंगे आपने भी मेरे साथ पढ़ना है सबसे पहले आप दी हुई तस्वीर की तरफ देखिए और बताईए ये तस्वीर किस जानवर की है ये है एक बिल्ली बिल्ली बिल्कुल ठीक और बिल्ली को इंग्लिश में कहते हैं कैट कैट आप भी मेरे साथ पढ़ें कैट सी ए टी कैट कैट यानि बिल्ली ये बहुत छोटी सी होती है और आम तोर पर आपको सड़कों पे भी नजर आती है बिल्ली को लोग घर में पालते भी हैं as a pet ये है कैट कैट यानि बिल्ली अब आप इस अगली तस्वीर की तरफ देखिए और बताएं ये कौन सा आनिमल है ये है कुता कुता और इसे इंगलिश में कहते हैं डॉग आप भी मेरे साथ पढ़ें डॉग डी ओ जी डॉग यानि कुता और आम तोर पर डॉग भी आपको रोट पर इस तरह से आम फिरते हुए नजर आते हैं और साथ साथ लोग इन्हें घरों में भी पालते हैं इन्हें कहते हैं डॉग डॉग अब आप बताएए डॉग बिल्कुल ठीक अब इस अगली तस्वीर की तरफ देखिए और जानवर है यह है घोड़ा घोड़ा और इसे इंग्लिश में कहते हैं होर्स होर्स घोड़ा यानि होर्स आप भी मेरे साथ पढ़ें होर्स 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 यानि घोड़ा अब इस तस्वीर के बारे में बात करते हैं यह है डियर और डियर क्या होता है हिरन इर यानी हिरन ये जानवर गोट से यानी बकरी से थोड़ा सा मिलता जुलता होता है सिर्फ ये के अक्सर डियर या हिरन ऐसे होते हैं जो के साइज में बहुत बड़े होते हैं यानी उनका कड़ लंबा होता है और उनके कान बकरी की निजबत बड़े-बड़े होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, कुछ हिरन ऐसे भी होते हैं, जिनके सींग भी होते हैं, लेकिन ये बिलकुल बकरी जैसे ही होते हैं, यानि बकरी की तरह घास खाते हैं, और अकसर दिखने में भी बकरी जैसे ही लगत हैं इन्हें कहते हैं हिरन यानी डियर आप भी मेरे साथ पढ़ें डियर डियर बिलकुल ठीक चलें अब इस अगली तस्वीर की तरफ आईए और ये बताएं ये क्या है ये है चुहा चुहा जो आम तोर पे घरों में भी होता है या आपको बाहर रोड्स पे भी नजर आ रहा ह होता है ये है चुहा और इसे इंग्लिश में कहते हैं माउस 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 यानी चुहा माउस यानी चुहा अब इस तस्वीर की तरफ आईए ये क्या है ये है एक बकरी और बकरी को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं गोट गोट जी ओ ए टी गोट गोट यानी बकरी जैसा कि आप इस तस्वीर में भी देख सकते हैं बकरी क्या खाती है बकरी घास खाती है हम इद कुर्बा पे भी यानी बड़ी इद पे इनको जिबा करते हैं इसलिए आपने हर साल आपके घर में इद पर ये जरूर आती होगी और साथ साथ आपने वैसे भी देखा होगा इनको अकसर जगों पे ये है बकरी बकरी जिसे हम इंगलिश में क्या कहते है गोट बहुत खुब चलें अब इस एक और जानवर के मतलिक पढ़ते हैं ये क्या है क्या आपको मालूम है ये है पांडा पांडा इसे हम अर्दू में भी पांडा ही कहते हैं पांडा जैसा कि आप इस तस्वीर में देख सकते हैं ये रीच से मिलता जलता होता है यानि भालू की तरह होता है लेकिन अकसर साइज में ये भालू से छोटा होता है पांडा बहुत ही खुबसूरत जानवर है और बहुत ही प्यारा सा जानवर है पांडा घास खाता है और ये रीच की तरहां खतरनाक नहीं होता अब आप बताएए इस जानवर का क्या नाम है ये है पांडा पांडा बिल्कुल ठीक अब इस तस्वीर की तरफ देखिए ये क्या है ये है एक खरगोश खरगोश जैसा कि आप इस तस्वीर में भी देख सकने हैं खरगोश को इंग्लिश में क्या कहते हैं खरगोश को इंग्लिश में कहते हैं रेबिट रेबिट आप भी मेरे साथ पढ़ें रेबिट आर ए बी बी आई टी रेबिट रेबिट यानी खरगोश ये एक बहुत ही प्यारा और चोटा सा जानवर होता है और ये बहुत तेज भागते हैं जैसा कि आपको मालूम भी होगा लोग आम तोर पर रैबिट्स को या खरगोश को घर में पालते मी हैं अब आप बताईए इस जानवर का क्या नाम है ये है रैबिट रैबिट बिलकुल ठीक तो बच्चो इस वीडियो में आपने क्या सीखा? इस वीडियो में आपने मुखतलिफ जानवरों से मतलिक पढ़ा अब आप इस वीडियो को दोबारा देखें और साथ में इन ही जानवरों के नाम इंगलिश में दोहराने की भी कोशिश कीजिए इस तरह आप बहुत जल्द इन आनिमल्स के नाम इंगलिश में सीख जाएंगे